तो welcome है दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एमडीसी पेपर थ्री और human rights के बारे में, ठीक है। थ्री एफ इसको हम लोग बोल सकते हैं। तो देखिए मैक्सिमम बच्चों ने, जो मैक्सिमम कैंडिडेट्स हैं, उसने M D C three F यानी कि human rights, जिसे हिंदी में मानवाधिकार बोला जाता है, इसको सेलेक्ट किया है। Ranchi university, Nilambar Pitambar university, Marwari college, Ranchi women's college और जितने भी ऑटोनोमस कॉलेज हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं human rights M D C three F के बारे में। और अगर आप इस यूनिवर्सिटी से नहीं हैं लेकिन अगर आपका सब्जेक्ट human rights है तो डेफिनेटली आपका भी काम देगा, ठीक है। चलते देखते हैं इसमें आपके क्वेश्चन किस टाइप से आएंगे, सिलेबस डिस्कशन होगा। और शाम को आ, नहीं दो बजे तक एक वीडियो दे दूंगा, शाम काफ़ी लेट हो जाएगा। एक से दो बजे तक आपको मैं एक वीडियो दे दूंगा जिसमें आपके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, उसको आप कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे आपका फुल मार्क्स है सेवेंटी फाइव। पेपर कितने मार्क्स का होगा? सेवेंटी फाइव मार्क्स का। पास करने के लिए आपको लाना होगा कितना नंबर? तो तीस नंबर, थर्टी नंबर, ठीक है। पेपर सब्जेक्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव? देखिए यहाँ पे लिखा है क्लियरली, ये जो पेपर होगा आपका सब्जेक्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, ठीक है। कोर्स लर्निंग और यहाँ पे आपका कोर्स आउटकम, ठीक है। और यह स्ट्रक्चर रहेगा आपका सब्जेक्टिव फॉर्म में, ऑब्जेक्टिव नहीं रहेगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव होता तो यहाँ पे लिखा होता ओ एम आर बेस पे होगा, लेकिन नहीं लिखा हुआ है। That means ये पेपर आपका सब्जेक्टिव होगा। क्वेश्चन कैसे आएंगे पहले वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन आएंगे आपके एक मार्क्स वाले पाँच, पाँच मार्क्स वाले दो, ठीक है। ये हो जाएगा आपका कितना, पंद्रह मार्क्स। और बाकी जो रहेंगे पंद्रह मार्क्स वाले चार क्वेश्चन आएंगे, मतलब छः रहेगा, जिसमें से किसी चार को बनाने बोला जाएगा। ये हो जाएगा ग्रुप बी साठ मार्क्स का और ये ग्रुप ए पंद्रह मार्क्स का। समझ गए ना, ये आपका क्वेश्चन का फ्रेम रहेगा। अब आगे देख लेते हैं यहाँ पे पढ़ना क्या है, और इसमें आपको मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल जान लेते हैं कि पढ़ना क्या है मोटा मोटा, ठीक है, पंद्रह मिनट में। तो हमारा पहला है आपका यूनिट। यूनिट में आपके टोटल यहाँ पे पाँच को यूनिट दिया गया है, पाँच इकाई, ठीक है। पहला है unit one, unit one Hindi English दोनों में बात करेंगे, ठीक है। तो पहला है an introduction to human rights, यानी कि मानव अधिकारों का एक छोटा सा परिचय जानना है। सबसे पहले मानव अधिकार कहते किसको है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा international protection and promotion of human rights, यानी कि मानव अधिकारों का अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे क्या महत्व है, उनको सुरक्षा कैसे दिया जाता है और प्रमोशन यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कैसे फैलाया जाता है, ठीक है। फिर आपको यूनिट थ्री, इसमें पढ़ना है human rights in India, यानी कि हमारे भारत में मानव अधिकारों की रूपरेखा जो तैयार की गई है, महिलाओं के अधिकार है, बच्चों का अधिकार है और जितने भी मनुष्य उन सभी का अधिकार है, ठीक है। तो ये सभी इसमें इंक्लूड है। कब लाया गया, इसका आयोग कब बना, कौन अध्यक्ष है, ठीक है, कैसे काम करता है, ये सभी आपको जानने हैं। नेक्स्ट है आपका यूनिट फोर, और इसमें है हमारा protection and promotion of human rights, ठीक है।
यानी कि महिलाओं का जो अधिकार है, सॉरी मैं वुमेन्स राइट में चला जाता हूँ, ह्यूमन राइट्स इन इंडिया, ठीक, हमारे भारत में जो मानव अधिकार है इनको प्रोटेक्शन और प्रमोशन कौन कौन सी एजेंसीज करती हैं, ठीक है। जैसे कि आपका बहुत सारा एन जी ओ है, ठीक है, बहुत सारे आपके कमीशन बनाए गए हैं, ठीक है। और इसमें आपको स्पेशल जानना है झारखंड के भी बारे में, क्योंकि हम लोग झारखंड के निवासी हैं। अगर आप अदर स्टेट के होंगे तो अदर का स्टेट का अपना पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आपको अपने स्टेट का भी, अरे बेटा पीटेंगे ना जाके, मतलब अजीब अजीब आदमी है। बाइक का उसका बाइक है और हॉर्न लगा लिया बस वाला, यार <laughs> मतलब कुत्ते के बॉडी में तुम हाथी का आवाज़ फिट कर देगा, ये सूट नहीं करता है दोस्तों। हालांकि कुछ छपरी लोग करता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। चलिए, issue and concern in human rights, ठीक है। तो देखिए जो हमारा मानवाधिकार है इसमें कौन कौन से वर्तमान मुद्दे हैं इसको भी जानना है, ठीक है। अब चलिए हम लोग डिटेल में जान लेते हैं इसको। ये तो हो गया शॉर्ट में, और ये सभी के लिए काम देगा। सभी मतलब बोलने का है कि जितने भी आपका सेशन है, बाईस छब्बीस हो, तेईस सत्ताईस है, ठीक है, चाहे अदर जितना भी है, उन सभी के लिए आने वाला चौबीस अट्ठाईस है, उन सभी के काम में आएगा। तो चलिए एक एक करके जानते हैं। और सबसे पहले है हमारा यूनिट वन, इकाई वन, इसमें मानव अधिकारों का परिचय, यानी कि इसमें गरिमा, स्वतंत्रता, समानता, न्याय और विविधता में एकता, ठीक है, पाई जाती है भारत में भी और विश्व में भी। नेक्स्ट है मानवाधिकारों का अध्ययन का अर्थ क्या है, मानवाधिकार किसे कहते हैं। तो देखिए सबसे पहले एक चीज़ जान लीजिए इस वीडियो में, मानवाधिकार की परिभाषा क्या है। मानवाधिकार संधि विच्छेद कीजिए और मैं अभी आपको परिभाषा बताऊंगा, ठीक है। मानव का अधिकार, मानव अधिकार, ठीक है, इसको शॉर्ट में बोलते हैं मानवाधिकार, मानवाधिकार। मैं यहाँ पे अच्छे से नहीं लिख पा रहा हूँ, ठीक है। तो मानवाधिकार, इसका संधि विच्छेद कीजिएगा तो मानव का अधिकार, ठीक है, यानी कि मानव की वे सारे अधिकार जो उसको जीवन जीने के लिए चाहिए, जिसमें आपका मनुष्य के मूल अधिकार की बात की जाए तो एक है आपका पहला स्वतंत्रता का अधिकार है, ठीक है, समानता का अधिकार है, ठीक, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। जो मौलिक अधिकार हैं आपको वो सारे याद रखने हैं, ठीक है। मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? छः, तो ये भी आ सकता है, ठीक है। मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? छः, क्योंकि मानव का अधिकार मौलिक अधिकार को ही मतलब जो मानव का अधिकार है उसी को मौलिक अधिकार में रखा गया है, ठीक है। जो मनुष्य को जीवन जीने के लिए आवश्यक अधिकार है उसे ही मानव अधिकार कहते हैं। मानव अधिकार किसे कहते हैं? तो एक मनुष्य को जीवन जीने के लिए जिन अधिकारों की आवश्यकता होती है उसे मानव अधिकार कहा जाता है, ठीक है। इतना शॉर्ट में याद रखना है। और एक बार बता दूं कि मनुष्य को जीवन जीने के लिए जिन अधिकारों की आवश्यकता होती है उसे ही मानव अधिकार कहा जाता है। ये मैं अपनी ओर से बता रहा हूँ, इसमें कोई किताबी ज्ञान नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट है आपका मानव अधिकारों का वर्गीकरण। अब जैसे बहुत सारा वर्गीकरण होता है मानव अधिकारों का, ठीक है, एक मिनट, जो सबसे मूल अधिकार है, ठीक है, एकदम कंपलसरी, उसके बाद कुछ छोटे छोटे अधिकार, उसके बाद कुछ वैकल्पिक अधिकार होते हैं, ठीक है, ये आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिर है प्रथम पीढ़ी के मानव अधिकार, जिसमें आपका नागरिक और राजनीतिक अधिकार हैं, ठीक है। प्रथम पीढ़ी के अधिकार, जैसे भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है, तो भारत का प्रथम नागरिक भारत के राष्ट्रपति होते हैं, उसके अधिकार सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। उसके बाद राजनीतिक अधिकार है, और यहाँ पे नागरिकता का अधिकार, वोट देने का अधिकार, ये सभी भी मानव के अधिकार में ही आएंगे, ठीक है। फिर है आपका पीढ़ी दर पीढ़ी आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और तृतीय पीढ़ी सामूहिक अधिकार, चतुर्थ पीढ़ी सामूहिक अधिकार, व्यापार अधिकार, व्यक्तिपरक अधिकार, इन सब के बारे में जानना होगा। सॉरी, मैंने व्यापार अधिकार बोल दिया ना, व्यक्तिपरक अधिकार है, यानी कि पर्सनल, हम लोग बोलते हैं ना ये मेरा पर्सनल लाइफ है यार, तुम ज़्यादा इंटरफेयर मत करना, ठीक है। तो ये चौथी पीढ़ी का आदमी ज़्यादा प्रयोग कर रहा है कि मेरे पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर नहीं करने का, लेकिन करना चाहिए क्योंकि फैमिली है ना भाई, तो फैमिली अकेले नहीं चलती है, ठीक है, सबके सब मिशन से चलती है, इसलिए इंटरफेयर करना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं मानव अधिकारों का अंतर्राष्ट्रीय संरक्षण। अब देखिए हमारा, देखिए कोई भी कानून जब बनता है ना, दो लेवल पे या तीन लेवल पे बनता है, एक राज्य लेवल पे, एक राष्ट्र लेवल पे, राष्ट्र यानी कि देश, और एक विश्व लेवल पे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे, ठीक है। तो उसी तरह से मानव अधिकार भी तीन लेवल पे काम करता है। इसमें सबसे बड़ा लेवल है अंतर्राष्ट्रीय लेवल, जो सभी विश्व को मानना पड़ेगा, ठीक है। तो मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा मानव अधिकार के रूप में आर टी आई, ठीक है, आर टी आई का फुल फॉर्म होता है राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है, दो हज़ार पाँच में ये लागू हुआ था। तो ये आपके हैं इंटरनेशनल लेवल पे। अंतर्राष्ट्रीय अनुबंध आई सी सी पी और ये महिला प्रकार क्या है, भेदभाव उन्मूलन बाल बचाव। देखिए मानव अधिकारों में विशेष रूप से महिलाओं को और बच्चों को ज़्यादा सुरक्षा दिया गया है, सेफ्टी दिया गया है, ठीक है, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा शोषण हुआ है, अत्याचार होता है, बाल श्रम होता है, ठीक है, घरेलू हिंसा, इन सब को भी यहाँ पे इंक्लूड किया जाएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मानव अधिकार और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है। कब मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस? दस दिसंबर को, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे भारत में मानवाधिकार। तो मानवाधिकार और मौलिक अधिकार मैंने बोला था ना, मानवाधिकार मौलिक अधिकार ये जानना होगा। मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य, नीति निर्देशक सिद्धांत, ये सभी जानने हैं। मौलिक अधिकारों के संरक्षण के न्यायपालिक भूमिका। अब देखिए मौलिक अधिकार कितने हैं, ह्यूमन सॉरी human rights जो मौलिक अधिकार हैं हमारे ये टोटल छः हैं। और जो क्या बोलते हैं यार मौलिक कर्तव्य, इनकी संख्या कितनी है तो ग्यारह है। और ये जो मौलिक अधिकार है छः गो, जिसमें समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, संवैधानिक आ, क्या बोलते हैं, उपचारों का अधिकार, शिक्षा संबंधी अधिकार, ठीक है, कला संस्कृति संबंधी अधिकार, ये छः गो है इस तरह से। और ये जो है आपके किस देश से लिया गया है, ये जो मौलिक अधिकार है ये लिया गया है अमेरिका से, ठीक है। और ये ग्यारह को जो मौलिक कर्तव्य है, जैसे अपने राष्ट्र के प्रति हमेशा और जो भी जब मुसीबत आए तो उसके लिए आगे बढ़ना, तिरंगे झंडे को हमेशा सम्मान देना, राष्ट्र की वस्तु को क्षति न पहुंचाना और उसे रक्षा करना, ये सभी आपके मौलिक कर्तव्य हैं। तो ये लिया गया है कहाँ से, रसिया। रसिया नाम सुन के कुछ याद आया? <laughs> चलिए याद नहीं करना होगा, वो सब गलत बात है। चलिए नेक्स्ट आगे देख लेते हैं। देखिए ये मैं बीच बीच में बोलता हूँ ना, आप लोग का मनोरंजन के लिए बोलता हूँ। नेक्स्ट, भारत में मानव अधिकारों का संरक्षण और संवर्धन, ठीक है, किस प्रकार किया जाता है ये जानना है आपको। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की संरचना जानना है, कार्यप्रणाली जाननी है। झारखंड में भी आपका मानवाधिकार कैसे कार्य करता है ये भी जानेंगे। और मानवाधिकार एवं गैर सरकारी संगठन, मानवाधिकार, मीडिया, अल्पसंख्यक आयोग, इन सब के बारे में आपको जानना है, ठीक है। Then है हमारा मानवाधिकारों के मुद्दे और चिंताएं। देखिए वर्तमान समय में क्या है, मानवाधिकार के आयाम बदल रहा है। भारत में मानवाधिकारों के संवर्धन को चुनौती, जैसे गरीबी एक बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है, हमारे देश में। अशिक्षा बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। यहाँ के आदमी को समझाओ कि नहीं <laughs> सूर्य एक स्थान पे रुका हुआ है, पृथ्वी घूमती है, तो बोले भाग बूढ़े भाग, नहीं वैसे जाने लगल। <laughs> ठीक है, चलिए, तो अशिक्षा बहुत ज़्यादा है। आगे देख लेते हैं सांप्रदायिक और जातीय संघर्ष, पितृसत्तात्मक मूल्य, समावेशी विकास का अभाव, इन सब के बारे में वर्तमान चुनौती है। इसके साथ ही देखिए कुछ आपने सुना होगा आतंकवाद पर, हमारे झारखंड में तो बहुत ज़्यादा है रे बाबा, ठीक है, नक्सलवाद, माओवादी, लाल सलाम, इन लोग बोलते रहता है, ठीक है। तो आतंकवाद अभी एक समस्या है। फिर मानवाधिकार तथा स्वास्थ्य एवं पर्यावरण के बीच क्या समस्याएं ये भी बताना है। बेरोजगारी भी आप लिख सकते हैं, जनसंख्या विस्फोट भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, ये सभी आएंगे, अपने से सोच सोच के और भी आप लिख सकते हैं। महिला, बच्चों, दलितों और अल्पसंख्यक, बाल श्रम, बंधुआ मजदूर, इन सब के खिलाफ भेदभाव, ठीक है। हमारे समाज में जो विभिन्न प्रकार के भेदभाव होते हैं, अरे हम पाड़े लगी हो, ठीक है, अरे तुम भूया मतलब सॉरी, अरे आप जो है नीची जाति के हैं, बोलते हैं ना यार तुम दूर रहो, तुम मेरे साथ सट के नहीं बैठेगा, तुम हम आप तुम मेरा जूठा नहीं खाएगा, ठीक है। दोस्त वगैरह भी देखिएगा कभी कभी ऐसा भिन्न व्यवहार करता है, लेकिन ये सब नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर व्यक्ति में क्वालिटी है, गुण है, ठीक है, तो वह जो नीची जात का है फिर भी वह एक उच्च मतलब क्या सकते हैं स्तर का आदमी बन जाएगा, ठीक है। और इसको आदमी धीरे धीरे बदल रहा है। हमारी पीढ़ी तो बदल चुकी है, हमारी जो पिछली पीढ़ी है यानी कि हमारे माँ बाप भी बदल चुके हैं काफ़ी हद तक। हमारे जो दादा दादी या फिर उस एज के हैं तो वो अपना इंटेंशन बहुत पुराना रखें हैं, इसलिए वो बदल नहीं पाए हैं, ठीक है। तो ये भी आपको बताना है कि हमारी पीढ़ी, वर्तमान पीढ़ी इन सब मुद्दों पे धीरे धीरे काफ़ी ज़्यादा विनम्र हो गई है, ठीक है, और ये भेदभाव कम हो गया है, लेकिन और आने वाले समय में ये सारी चीज़ें हट जाएंगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें बताना है। तो एक तरह से आपको मोटा मोटा समझ में आ गया होगा, मोटा मोटा क्या पतला पतला समझ में आ गया होगा कि हमें इस सब्जेक्ट में पढ़ना क्या है एक्चुअली, ठीक है। और पेपर आपका सब्जेक्टिव फॉर्म में होगा, ये भी जान लिए। अब हम नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा देंगे और एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको करवा देंगे कि किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं पीडीएफ भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। और हाँ, सेक पेपर का भी शाम तक वीडियो अपलोड कर दूँगा।